नमस्ते दोस्तों, Real QuickAnalysis चैनल पर आप सभी लोगों का स्वागत है। चलिए अब जल्दी से हम चर्चा करते हैं अपने आज के Real QuickAnalysis की। दोस्तों, आज मैं लेकर आई हूं एक ऐसा ईटीएफ जो निवेश करता है आपके प्रिय इंफ्रास्ट्रक्चर के क्षेत्र में। अटल जी का कार्यकाल हो या मोदी जी का वर्तमान समय हो, दोनों को ही इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए जाना जाता है। खास तौर पर अटल जी और मोदी जी दोनों ही के शासनकाल में नितिन गडकरी साहिब ने इस फील्ड में भागीरथी कार्य किया है। अब सवाल उठता है कि इंफ्रास्ट्रक्चर के क्षेत्र में तेजी से चल रहे इस विकास कार्य का हम सभी को सीधा लाभ कैसे पहुंचे। तो दोस्तों, इंफ्रास्ट्रक्चर में काम करने वाली L and T, UltraTech, GAIL, BPCL, NTPC, power grid, Airtel, Adani ports और रिलायंस जैसी 30 दिग्गज कंपनियों को मिलाकर नेशनल स्टॉक एक्सचेंज ने बनाया है निफ्टी इंफ्रास्ट्रक्चर इंडेक्स। और नेशनल स्टॉक एक्सचेंज एनएसई ही यह निश्चित करता है कि इस इंडेक्स की लिस्ट में केवल इंफ्रास्ट्रक्चर के क्षेत्र में काम करने वाली सर्वोत्तम कंपनियां रहें। मतलब समय-समय पर खराब कंपनियों को इस इंडेक्स से निकालकर अच्छी कंपनियों को शामिल कर लिया जाता है। दूसरे शब्दों में, यदि आपको इंडियन इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनियों की हेल्थ का एक ही बार में अंदाजा लगाना है तो आपको देखना होगा निफ्टी इंफ्रास्ट्रक्चर इंडेक्स के भाव का उतार चढ़ाव। अब यदि आपको इंफ्रास्ट्रक्चर की टॉप मोस्ट 30 कंपनियों में एक ही झटके में निवेश करना है तो आपके लिए जापानी कंपनी निप्पॉन ने बनाया है Infrabees नामक एक्सचेंज ट्रेडेड फंड ईटीएफ, जिसे आप अपने डीमैट अकाउंट से किसी एक कंपनी के शेयर की तरह खरीद और बेच सकते हैं। Infrabees ETF का लाभ यह है कि आपको अलग-अलग 30 कंपनियों का हिसाब किताब नहीं रखना है। आपके पास एक ईटीएफ है, मतलब आपके पास इन 30 कंपनियों की इनडायरेक्ट हिस्सेदारी है। तो चलिए अब देखते हैं Infrabees की पुरानी परफॉर्मेंस। दोस्तों, अक्टूबर 2010 में इसका भाव हुआ करता था 370 रुपए और आज इसका भाव है 429 रुपए। मतलब पिछले 10 सालों में Infrabees ETF में कोई अच्छा पैसा नहीं बना है। लेकिन मार्च 2020 में इसका भाव गिरकर हो गया था दो सौ उनतीस रुपए, जो कि महज 12 महीनों के बाद अप्रैल 2021 में खड़ा है 429 रुपए। मतलब कि इसने एक साल में दिया है 87% रिटर्न। कहने का तात्पर्य यह है कि Infrabees में दम तो है, बस इसे अभी उड़ान भरना बाकी है, क्योंकि 10 सालों से इसका भाव लगभग जस के तस है।
अब आपके दो तरह के व्यूज बन सकते हैं और दोनों ही अपनी अपनी जगह पर सही हैं। पहला, अगर आपका मत है कि इन कंपनियों का कुछ नहीं हो सकता, इंफ्रास्ट्रक्चर फील्ड ही फिसड्डी है, जमीन नहीं मिलती, अप्रूवल नहीं मिलते, तो आप Infrabees में एक रुपया भी ना लगाएं। आप इसे ऐसे भूल जाएं जैसे Infrabees ETF नाम की कोई चीज दुनिया में है ही नहीं। लेकिन यदि आपका विचार है कि जो कुछ बुरा होना था वह हो चुका, अब भविष्य में यह पूरा क्षेत्र उड़ने के लिए तैयार है, तो आपके विचार हमारे विचार से मिलते हैं और आप इस ETF में निवेश के बारे में सोच सकते हैं। फिर भी अभी यह ETF बहुत ऊंचे भाव पर महंगा लगता है और कोरोना की सेकेंड वेव ने आतंक मचाया हुआ है, इसलिए आप Infrabees ETF को एक लिस्ट में नोट करके रख सकते हैं और गिरावट पर जब आपका मन भरे तब आप इसे छोटी-छोटी किस्तों में लंबी अवधि के निवेश के लिए इकट्ठा कर सकते हैं। और दोस्तों प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिए। जैसे ही Infrabees सुनहरा मौका देता है हम इस पर वीडियो पक्के से बनाएंगे। यहाँ पर बिल्कुल साफ करने वाली बात यह है कि शेयर और म्यूचुअल फंड की ही तरह ETF में भी रिस्क होती है। आपने पैसा लगाया है, हो सकता है थोड़े समय के लिए आपको देखना पड़े कि आपका पैसा डूब गया, लेकिन यदि आप लंबी अवधि के लिए Infrabees ETF में निवेशित रहेंगे तो आपका पैसा बनने की संभावनाएं बहुत अधिक है। लेकिन चूंकि Infrabees में धन के नष्ट होने की आशंकाएं हैं, इसलिए जब आपका मन भरे तभी आप इस ETF में निवेश करें, नहीं तो जाने दें, अवसरों की कोई कमी नहीं है।
सो दोस्तों, ये था हमारा आज का एनालिसिस। I hope आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई हो। यदि आपको ये वीडियो पसंद है तो लाइक करके आगे शेयर करना मत भूलिए। साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए और अब आप हमारे इस चैनल की मेंबरशिप भी ले सकते हैं। लास्ट में दोस्तों, इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत अधिक धन्यवाद।